इस एसी का इंडोर पीसीबी हाई वोल्टेज आने की वजह से जल गया था। हम इसके अंदर नया पीसीबी अभी ला करके लगाए और जैसे ही लगा करके चालू किए तो ये बारह बार ब्लिंक कर रहा है। बारह बार ब्लिंक करने का मतलब ये एरर शो कर रहा है इंडोर टू आउटडोर के मिसकम्युनिकेशन का। अब हम इस बात को लेकर के दुविधा में है कि हम जो नया पीसीबी लाए हैं वही खराब है या उसके अंदर वायरिंग हम गलत कर दिए या ये आउटडोर यूनिट का पीसीबी भी जल गया। अगर आउटडोर यूनिट का पीसीबी जला होगा तो समझिए कि सत्रह से अट्ठारह हजार रुपया का चूना लगने वाला है कस्टमर को। आइए वीडियो को शुरू से शुरू करते हैं और जेन्युइन चीज हम आपको बताते हैं। ये जो मेरे हाथ में पीसीबी देख रहे हैं यही पीसीबी हम लेकर के आए हैं। ये पूर्णिया से हम मंगवाए हैं और वो जो लटका हुआ है पीसीबी वो पहले से लगा हुआ है, जो उड़ा हुआ है, उसमें लाइट देने पर कुछ भी शो नहीं होता है। एसी के अंदर लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्यों? क्योंकि वो जल गया है। अब हम एक एक करके इसका जितना भी है मोटर का, सेंसर का सारा वायर जो नए वाले पीसीबी में लगा रहे हैं। इन दोनों पीसीबीओ के अंदर एक चीज नोटिस की है हम कि दोनों का पार्ट कोड अलग है और कुछ कुछ कंपोनेंट्स भी दोनों का अलग अलग है, लेकिन सारा जैक जो है लगता जा रहा है। उनका जैक जितना भी है इसके अंदर लग रहा है, चाहे वो मोटर का हो, सेंसर का हो, डिस्प्ले का हो, टोटल जैक इसके अंदर लग जा रहा है। दिखने में भी सेम टू सेम है, लेकिन एक आध कंपोनेंट्स जो है जैसे कैपेसिटर वगैरह वो थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है। देखिए ये वाला जो जैक है ये पुराने वाले पीसीबी के डिस्प्ले का जैक है और ये भी आराम से लग गया, देख रहे हैं पूरे खांचा में बैठ गया। अब इसमें लगे हुए हर एक वायर को एक एक करके उसमें लगाएंगे जैसे इसमें लगा हुआ है। हर एक वायर को बारीकी से देखते हुए करेक्ट वायरिंग किए हैं और इसके अंदर लाइन दिए हैं हम। देखिए कि पीसीबी पर लाइट जो है शो हो रहा है और डिस्प्ले पर भी लाइट आ रहा है। हम जो पीसीबी लेकर के आए हैं वो पीसीबी सही है, ये कंफर्म हो गए हैं, इसीलिए ये पुराने वाले पीसीबी को इसके बॉक्स से हटा रहे हैं। अब वो जो नया वाला हम लेकर के आए हैं वही इस बॉक्स में फिट करेंगे। नए वाले पीसीबी के भी वायर को इनके कनेक्टर में गौर से देख देख करके फिट कर रहे हैं। पीसीबी फिट करने के बाद जैसे ही लाइट दिया वैसे ही बारह बार ब्लिंक कर रहा है, जैसे कि हम वीडियो के शुरू में बताए थे कि ये बारह बार ब्लिंक जो कर रहा है ये इंडोर टू आउटडोर के मिसकम्युनिकेशन का है। इस स्थिति में या तो इंडोर का पीसीबी खराब है या आउटडोर का भी पीसीबी जल गया। तो अब चलिए आउटडोर के पास हम लेकर के चलते हैं। आउटडोर इनका यहाँ पर रखा हुआ है जस्ट टंकी के पास और इसका पाइपिंग जो किया हुआ है इसके बारे में अभी हम कुछ नहीं बोलेंगे। इस आउटडोर के अंदर जो पीसीबी लगा हुआ है काफी बड़ा साइज का पीसीबी लगा हुआ है। अगर ये पीसीबी खराब हुआ ना तो सही में कहते हैं बारह पंद्रह हजार रुपया का ये पीसीबी आता है सर्विस सेंटर के थ्रू। ऊपर वाला पैनल को खोले हैं और देख रहे हैं कि ऊपर से कोई भी जला हुआ ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है निशान कि हम ये कह सके कि हाँ ये जला हुआ है। ऊपर से तो ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है हमको। अगर हाई वोल्टेज में पीसीबी जलेगा तो ऊपर भी कुछ ना कुछ निशान छोड़ देगा। कहीं ना कहीं हमको ये शक और संदेह हो रहा है इंडोर यूनिट का पीसीबी जो हम नया वाला लेके आए हैं इसका कुछ कंपोनेंट्स और पार्ट कोड मैच नहीं हो पा रहा है, इसीलिए हम ये कहेंगे कि ये पीसीबी जो है मिसमैच हो रहा है, मैच नहीं हो पा रहा है। अब हम ओरिजिनल जो सेम टू सेम इसके अंदर लगा हुआ वही पीसीबी लेकर के आएंगे, इसके अंदर लगाएंगे, फिर भी नहीं चला, तब हम ये कह सकते हैं कि आउटडोर का पीसीबी जो है ख़राब है। क्योंकि कभी-कभी आउटडोर का पीसीबी जला हुआ नहीं दिखता, लेकिन अंदरूनी फॉल्ट होने की वजह से भी ये ऐसा दिक्कत आ जाता है। तो सबसे पहले हम उसको चेंज करने के बजाय जो हम ले करके आए हैं, जो हमारा संदेह है कि ये पार्ट कोड मैच नहीं हो रहा है या कुछ कंपोनेंट्स जो है अलग है इसके अंदर, तो पहले सेम टू सेम इसके अंदर वही चीज़ लेकर के आके लगाते हैं जो इसके अंदर लगा हुआ है। उसके बाद कुछ और सोचा जाएगा।